Welcome to Edneet. Hello friends, आज हम बनाएंगे माह की दाल पहाड़ी स्टाइल में। इसके लिए एक कप माह की दाल यानी कि उड़द की दाल को अच्छे से वॉश कर लेंगे। वॉश करने के बाद हम इसे कुकर में ले लेंगे। एक कप उड़द की दाल में मैंने यहाँ पर छः कप पानी डाल लिया है। इसमें स्वादानुसार नमक डाल लें, मैंने यहाँ पर एक चम्मच डाला है। आधा चम्मच हल्दी डाल लेंगे और अब इसमें डाल लेंगे एक से दो चम्मच सरसों का तेल। इस स्टेप को स्किप ना करें और इसमें सरसों का ही तेल डालें। अब हम दाल को एक विसल लगवा के उसे लो फ्लेम पर 30 मिनट के लिए पका लेंगे। आइए INGREDIENTS की लिस्ट देख लेते हैं। ये हमारी दाल पक के रेडी हो गई है। अब इसे तड़का लगा लेते हैं। तड़के के लिए भी हम सरसों के तेल का ही इस्तेमाल करेंगे। सरसों के तेल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। उसमें हम आधा चम्मच जीरा डाल देंगे। जीरा चटक गया है। अब हम इसमें एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल लेंगे। आप चाहें तो इसमें ज़्यादा हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। एक चम्मच बारीक कटी हुई अदरक हमने इसमें डाल दी है। अदरक को कुछ सेकंड्स भूनने के बाद हम इसमें एक बारीक कटा हुआ प्याज डाल लेंगे। प्याज को हम मीडियम फ्लेम पर गोल्डन ब्राउन हो जाने तक भूनते रहेंगे। प्याज अच्छे से भुन गया है। अब हम इसमें एक बारीक कटा हुआ टमाटर डाल लेंगे। टमाटर को हमें अच्छे से भूनना है। हमने टमाटर के पीसेस डाले हैं तो इनको पकाने के लिए इसे हम ढक देंगे और लो फ्लेम पर एक से दो मिनट के लिए पकाएंगे। टमाटर को पकाते हुए डेढ़ मिनट हो गया है। टमाटर को हम हल्का हल्का मैश कर लेंगे। टमाटर ने तेल छोड़ दिया है। अब हम इसमें मसाले डाल लेंगे। एक चौथाई चम्मच मेथी पाउडर, स्वाद अनुसार लाल मिर्च पाउडर डाल लें। आप चाहें तो इसमें मेथी पाउडर को स्किप कर सकते हैं। कुछ सेकंड्स के लिए इनको भून लेंगे। अब हम इसमें पकी हुई दाल डालेंगे। ये दाल थोड़ी गाढ़ी हो गई है। हम इसमें थोड़ा पानी डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
एक कप पानी डालने से ही इसकी कंसिस्टेंसी ठीक हो गई है। अब हम दाल को कढ़ाई में पलटा लेंगे। दाल को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हाई फ्लेम पर दाल को एक उबाल आने देंगे। दाल उबल गई है, अब गैस बंद कर देंगे। अब हम एक पैन में दो चम्मच देसी घी गरम कर लेंगे। घी गरम हो जाने पर हम इसमें दो सूखी लाल मिर्च डाल लेंगे। आधा चम्मच कुटा हुआ धनिया डाल लेंगे। फ्लेम को हमें लो रखना है। थोड़ा सा जीरा डाल लेंगे। जीरा और धनिया चटक गया है। अब हम इसमें स्वादानुसार लाल मिर्च पाउडर डाल लेंगे। दाल पर ऊपर से ये तड़का डाल के एकदम से दाल को ढक दें। लगभग पाँच मिनट के बाद हम इसका ढक्कन हटा लेंगे। ये हमारी दाल बिल्कुल रेडी है। आपको इसका टेस्ट ज़रूर पसंद आएगा। वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक व शेयर करें। अगर मेरे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching.